हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे post office bharti के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपके daak vibhag में बम्पर भर्ती आ चुकी है। जो भी दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट कैंडिडेट है, इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। वैकेंसी का पूरा प्रोसेस क्या रहने वाला है हम आपको बताने वाले इस वीडियो के अंदर। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वैकेंसी के बारे में जानने के लिए सारी अपडेट आपको यहाँ पे वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक ज़रूर देखना पड़ेगा। एज लिमिट का क्राइटेरिया, सैलरी आपकी क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या रहने वाला है, कितने परसेंटेज आपको चाहिए यहाँ पे एलिजिबल होने के लिए, पूरा डिटेल में हम जानेंगे। तो दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन की तरफ से आपकी ऑफिशियल वैकेंसी निकाली गई है भारतीय daak vibhag में, जिसकी ऑफिशियल वेबसाइट मैंने मेंशन कर दी है W W dot A P post dot in. वहाँ पे जाके जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वैकेंसी की सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वैकेंसी की जो पोस्टें रहेगी वो आपके यहाँ पे पोस्ट मास्टर, शॉर्टिंग असिस्टेंट और यहाँ पे डाक सेवक के पदों पे रहेगी, जिसमें category wise U R, O B C, E W S, S C S T और एक्स सर्विसमैन की कितनी पोस्टें रहेगी वो भी मैंने बता दिया है। आप अच्छे से एक बार नोटिफिकेशन को रीड कर लीजिएगा। टोटल मिला के अगर बात की जाए तो बारह हज़ार आठ सौ वैकेंसीज आपकी इंडियन पोस्ट ऑफिस के अंदर निकल चुकी है, जिसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस आपका ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। वैकेंसी के बारे में एज लिमिट का क्राइटेरिया आपको बता दूं कि मिनिमम अठारह साल और मैक्सिमम चालीस साल का रहेगा, जिसमें एज रिलैक्सेशन भी आपका एप्लीकेबल होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, जनरली अगर हम बात की जाए तो यहाँ पे ओबीसी के लिए तीन साल का, एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए पाँच साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए आठ साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाता है। एप्लीकेशन फीस की अगर हम यहाँ पे देखें तो जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये, वहीं एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कोई भी चार्जेस नहीं रहेंगे। ऑनलाइन पेमेंट आपको करना पड़ेगा, जिसमें debit card, credit card, net banking किसी के भी थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों अप्लाई कैसे करना पड़ेगा इसके लिए आपको बता दूं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन को रीड करिएगा अच्छे से। इसके बाद में आपको बता दूं कि दो पार्ट्स के अंदर आपका यहाँ पे बेसिक रजिस्ट्रेशन और डिटेल रजिस्ट्रेशन आपको करना पड़ेगा। बेसिक रजिस्ट्रेशन में आपको अपना नाम, father's name, mobile number, valid email ID डालना पड़ेगा। इसके बाद में आपको यहाँ पे एसएमएस और मेल के थ्रू एक आईडी और पासवर्ड जनरेट होकर आएगा, उसको वापस से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। फिर बाद में आपको डिटेल में यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, जिसमें आपको अपने education qualification, date of birth, category, work experience सारी डिटेल आपको फिल करनी पड़ेगी। फोटोग्राफ और सिग्नेचर भी अपलोड करना पड़ेगा। दोस्तों इंडियन पोस्ट ऑफिस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे आपको आवेदन करना पड़ेगा वो आपके रहने वाले W W dot A P post dot in. इसके अलावा डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से अपलोड करने पड़ेंगे तो आपको बता दूं कि passport size photograph, signature, date of birth certificate, category certificate आपको अपलोड करने पड़ेंगे। काफ़ी अच्छी वैकेंसी ऑल इंडिया लेवल की रहेगी, जिसमें यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। कुछ पोस्टों पे आपका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा, कुछ पोस्टों पे आपका एग्जाम भी कंडक्ट करवाया जाएगा। आवेदन जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।